नमस्कार। राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद Patna Bihar में आपका स्वागत है। आज हम आपके सम्मुख पुनः प्रस्तुत हैं Hindi की कक्षा को लेकर। हम आज कक्षा 11 की Hindi की पाठ्य पुस्तक दिगंत भाग एक को लेकर आपके समक्ष प्रस्तुत हैं। इसके अध्याय 9, जिसका शीर्षक एक दीक्षांत भाषण है, उसको हम पढ़ रहे थे। लेकिन पिछली कक्षा में हम केवल रचनाकार के बारे में जानकारी प्राप्त कर सके थे। इसके रचनाकार हरिशंकर परसाई थे। हमने देखा था कि यह एक व्यंग्यकार हैं, आधुनिक काल के व्यंग्यकार हैं और इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिल चुका है और राजकमल द्वारा प्रकाशित छह खंडों में परसाई रचनावली नाम से इनकी पूरी पुस्तक छपी हुई है। ये सारी जानकारी हमने पिछली कक्षा में ली थी। फिर हमने उसी कक्षा में ना परसाई जी की जो तुलना की जाती है प्रेमचंद से और कबीर से, और एक तरफ नागार्जुन को आधुनिक कबीर और परसाई जी को भी आधुनिक कबीर कहा जाता है, तो उसी नागार्जुन जी द्वारा रचित एक कविता जो परसाई जी के लिए लिखी गई थी, परसाई के व्यंग्यबाण नाम से शीर्षक था उसका, उसका भी हमने अध्ययन किया था। अब आइए यह जो मूल पाठ है एक दीक्षांत भाषण, उसको पढ़ते हैं। दीक्षांत से तात्पर्य यह है कि जब किसी कोर्स को पूरा कर लेते हैं, दीक्षा का अंत, जब दीक्षा का अंत हो जाता है तो वह दीक्षांत कहा जाता है। तो उसके बाद जाहिर सी बात है एक प्रमाण पत्र मिला मिलता है। तो दीक्षांत भाषण में एक नेता कैसे भाषण देते हैं, उस दीक्षांत भाषण में उसी की यहाँ आपको रूपरेखा दिखाई देगी। तो आइए पाठ को प्रारंभ करते हैं। विश्वविद्यालयों के दीक्षांत समारोहों का मौसम चल रहा है। एक विश्वविद्यालय में एक मंत्री का दीक्षांत भाषण मैंने भी सुना। ये परसाई जी कह रहे हैं अपनी भाषण ज्यों का त्यों दे रहा हूँ। ये लेखक ने कहा है कि वर्तमान में दीक्षांत समारोहों का मौसम चल रहा है, यानी कि जाहिर सी बात है कि कोर्स सभी का लगभग एक समय में समाप्त होता है। तो उसी समय अलग अलग विद्यालयों में, विश्वविद्यालयों में, कॉलेजों में दीक्षांत समारोह होते हैं, तो वो लगभग एक ही समय में चलता रहता है। तो उन उन मौसमों में एक विश्वविद्यालय में एक मंत्री जी दीक्षांत भाषण दे रहे थे, जिसको लेखक ने सुना था, और उसी को वो कह रहे हैं कि जैसा मैंने सुना है ठीक उसी रूप में मैं आपके सम्मुख इसको प्रस्तुत कर रहा हूँ। तो आइए देखते हैं कि बोल तो राजनेता रहे हैं, मंत्री जी बोल रहे हैं, लेकिन वो लिखे जो लिखा है उन्होंने वो परसाई जी ने लिखा है। तो देखते हैं क्या है।
प्यारे विद्यार्थियों, इस समारोह में छात्रों से ज़्यादा पुलिस के सिपाही देखकर मेरा मन आनंदित हो उठा। मंत्री जी कह रहे हैं कि इस कि इस समारोह में छात्र जितने हैं उससे अधिक पुलिस हैं, इसको देखकर मन आनंदित हो उठा है। देखिए, सिर्फ 20 वर्षों में हमने कितनी प्रगति कर ली है, यानी आज़ादी के 20 वर्षों के बाद। दुनिया में बहुत पुराने विश्वविद्यालय होंगे, पर वहाँ भी एक छात्र के पीछे एक पुलिसमैन नहीं हो पाया। शासन को तो इस प्रगति का श्रेय है ही। यानी बहुत से पुराने विश्वविद्यालय हैं, लेकिन वहाँ भी एक छात्र पे एक पुलिसमैन ये संभव नहीं हो पाया है। और अगर ऐसा यहाँ हुआ है तो यह शासन की प्रगति को दर्शाता है। शासन को तो इस प्रगति का श्रेय है ही, आप लोगों को भी कुछ श्रेय है। मैं तो उस दिन की कल्पना कर रहा हूँ जब आप लोगों में से हर एक के बाथरूम में एक सिपाही होगा। ये लेखक आप आप समझेंगे इसकी भाषा को। व्यंग्य जो होता है वह सीधे सीधे नहीं होता है, वह किसी न किसी दूसरी दिशा से आकर बात कही जाती है। तो ले मंत्री जी कह रहे हैं कि इतने सिपाही को देखकर मेरा मन में गदगद है, लेकिन अभी ये विकास पूरा नहीं हुआ है। विकास पूरा कब होगा? जबकि मैं यह चाहूँगा कि प्रत्येक के बाथरूम तक में एक एक सिपाही हो, तब हम समझेंगे कि यह विकास मेरा जो है वो बहुत आगे बढ़ चुका है। अगर शासन और छात्रगण परस्पर सहयोग करते रहें और दोनों ने प्रयत्न किए तो वह दिन दूर नहीं है जबकि कुलपति के आसन पर पुलिस थानेदार विराजमान होगा। आप इस दिशा में जो प्रगति कर रहे हैं मैं उसकी प्रशंसा करता हूं। यानी मंत्री जी कह रहे हैं, मंत्री महोदय का कहना है कि जिस प्रकार से हम विकास कर रहे हैं, मुझे पूरा विश्वास है कि कुलपति के पद पर भी कोई पुलिस होगा। यानी पुलिस की इतनी प्रभाव, इतनी संख्या हो जाएगी, इतना प्रभाव होगा कि पुलिस कोई ना कोई वहाँ पे कुलपति के चेयर पे भी कोई पुलिस बैठे हुए होंगे। शासन इस दिशा में जो करता है आप जानते ही हैं। विश्वविद्यालय और पुलिस को निकट लाने के लिए शासन पूर्ण प्रयत्न करेगा। यह आश्वासन मैं इस पवित्र अवसर पर आपको देता हूं। प्यारे छात्रों, आप तो अभी से हल्ला गुल्ला और हूटिंग करने लगे। ये जब मंत्री जी जब भाषण दे रहे थे तो इतनी बातें बोलने के पश्चात छात्र हल्ला करने लगे। तो ये मंत्री जी कहते हैं कि प्यारे छात्रों, आप तो अभी से हल्ला गुल्ला करना शुरू कर कर दिए और हुटिंग करना आपने शुरू कर दिया। यानी कुछ ऐसी बातें इन्होंने कही, उसको सुनकर छात्र जो है आवाज़ निकालना शुरू कर देते हैं। तो मंत्री जी की बात आगे हम पढ़ते हैं।
प्यारे छात्रों, आप तो अभी से हल्ला गुल्ला और हूटिंग करने लगे, इतने उतावले मत होइए। मैंने अपनी सुविधा के लिए भाषण में हूटिंग के उपयुक्त कई स्थल रखे हैं। यानी हूटिंग करने का मतलब जैसे कोई भाषण दे रहा है और पीछे से व्यवधान उत्पन्न करवाना, कुछ आवाज़ निकालना, हंसना, चीखना, चिल्लाना, ये चीज़ें हूटिंग करनी होती हैं। तो इन्होंने कहा कि आप अभी से हूटिंग करना शुरू कर दिए, जबकि मैंने अपने भाषण में उपयुक्त स्थल रखा है, यानी कई जगह ऐसा रखा है जहाँ पे आप आसानी से हूटिंग कर सकते हैं। तो अभी उतावले मत होइए, आपको हूटिंग करने का पूरा पूरा मौका मिलेगा। उन्हें आने तो दीजिए और तब मुक्त मुख से हूट कीजिएगा। मैं आपको बतला दूं कि मैं कोई विद्वान या महापुरुष नहीं हूं। प्रश्न उठता है कि फिर मैं दीक्षांत भाषण के लिए क्यों बुलाया गया? जवाब साफ है कि मैं अगर इस बार भी न बुलाया जाता तो ग्रांट रुकवा देता, तब आप लोगों का पढ़ना बंद हो जाता। आपका भविष्य अंधकारमय न हो, यही सोचकर मैं दीक्षांत भाषण देने आया हूं। आप आप लोग फिर शोरगुल करने लगे। आप शायद हूटिंग के मूड में आ गए हैं, मैं इसका बुरा नहीं मानता। यानी अब इसके इतने हिस्से में आप समझें कि मंत्री जी कहते हैं कि आखिर दीक्षांत भाषण में मुझे क्यों बुलाया गया है। तो फिर ये बताते हैं कि दीक्षांत भाषण में इसलिए बुलाया गया है क्योंकि अगर इस बार भी आप मुझे नहीं बुलाते तो आपके विश्वविद्यालय में जो ग्रांट होता है वो मैं नहीं करता, और नहीं करता तो आपकी पढ़ाई रुक जाती। तो आपकी पढ़ाई नहीं रुके इसीलिए आवश्यक है कि आप मुझे बुलाएं, और आपने बुलाया है इसलिए मैं दीक्षांत भाषण दूंगा। तो ये इनको बुलाना और न बुलाना अब मजबूरी के एक दोराहे पर खड़ी है। यानी कि नहीं बुलाना ऐसी स्थिति है, विद्यार्थियों की इच्छा नहीं है कि उनको बुलाया जाए, लेकिन ऐसी स्थिति इन्होंने पैदा कर दी है कि बुलाना मजबूरी है उनकी, और यही कारण है कि इनको बुलाया गया है। ये अपने भाषण में यही कहते हैं। आप फिर से शोरगुल करने लगे। आप शायद हूटिंग के मूड में आ गए हैं, मैं इसका बुरा नहीं मानता, इससे तो अभ्यास ही बढ़ता है। हमें आजकल हर जगह हूटिंग का सामना करना पड़ता है, लेकिन अपर जनता की हूटिंग से मैं उब चुका हूँ। आप जैसे शिक्षित नवयुवक मुझे हूट कर रहे हैं, यह काफ़ी रिफ्रेशिंग लग रहा है। यह फिर यह मेरे लिए गौरव की बात है कि इस वक्त जब मेरे साथी, दूसरे साथी, दूसरे मंत्री, गवर्नर लोगों के द्वारा हूट हो रहे होंगे, मैं एक विश्वविद्यालय में हूट हो रहा हूँ। इससे मेरा स्तर बढ़ता है। शोरगुल, आवाज़ कशी और हूटिंग के मामले में मैं आप लोगों की क्षमता जानता हूँ।
फिर हुटिंग को लेकर यह कहते हैं कि देखिए, आप हुट कर रहे हैं, इससे मुझे बुरा नहीं लग रहा है। क्यों बुरा नहीं लग रहा है? क्योंकि यह एक अलग अनुभव है। ऐसे इनके साथी यानी मंत्री जी के दूसरे साथी जब दूसरी जगहों पर भाषण दे रहे हैं तो उन्हें या तो दूसरे मंत्रीगण या उनको सुनने वाले जनता हुट करते हैं, वो अनपढ़ हैं। तो अनपढ़ लोगों से हुट होने के जगह पे ये एक पढ़े लिखे लोगों से, नौजवानों से हुट हो रहे हैं, तो ये इनके लिए रिफ्रेशिंग लग रहा है, ये बड़ा अच्छा इनको महसूस हो रहा है। तो उन लोगों से ये बेहतर स्थिति में अपने आप को महसूस कर रहे हैं कि मैं आपसे हुट हो रहा हूँ, तो ये मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है। शोरगुल, आवाज़ कशी और हुटिंग के मामले में मैं आप लोगों की क्षमता जानता हूँ। मैंने कोयल से पूछा था, बहन जी आप पेड़ों पर बैठी क्यों गाती हैं? उसने कहा, पहले मैं शहर में गाती थी, पर विश्वविद्यालय के लड़कों ने हुट करके भगा दिया। इन्होंने कोयल से पूछा कि आप पेड़ों पर क्यों गाती हैं? तो कोयल ने जवाब दिया कि मैं पहले पहले शहर में ही गाती थी, लेकिन विश्वविद्यालय के लड़कों ने हुट करके भगा दिया, इसीलिए पेड़ पर बैठकर गाना पड़ता है। मैं यह भी जानता हूँ कि मोर पहले यहाँ स्टेज पर नृत्य करता था, यानी स्टेज पर नाचा करता था, पर आप लोगों ने कंकड़ मारकर उसे भी जंगल में भगा दिया। मैं जानता हूँ कि मेरी जगह पर अगर बृहस्पति भी भाषण देते तो वे भी हुट किए जाते। मंत्री जी कहते हैं कि यदि मेरे स्थान पर बृहस्पति जो गुरु हैं वो भी भाषण देते तो उनको भी आप सब हुट कर देते। आपके कुलपति उन्हें आमंत्रित करके देखें, मैं दावे से कहता हूं कि वे यहाँ आने से इनकार कर देंगे। गुरु बृहस्पति, यह तो मेरा ही कलेजा है जो बोले जा रहा हूं। मेरे साहस का कारण यह है कि मैं बृहस्पति की तरह ज्ञानी नहीं हूं। ज्ञानी कायर होता है। अविद्या साहस की जननी है। यानी कि जो जानकार लोग हैं, लेखक के अनुसार, उस मंत्री जी के अनुसार, वो कायर होते हैं। यदि ये कह रहे हैं कि यदि आपके कुलपति की क्षमता है तो गुरु बृहस्पति को भी बुला लें, वो भी यहाँ आएंगे तो वो भी हुट कर दिए जाएंगे। और पहली बात कि वह बुलाने पर आएंगे ही नहीं, क्योंकि वो ज्ञानी हैं और ज्ञानी लोग कायर होते हैं। और ये मंत्री जी चूँकि ज्ञानी नहीं हैं, इसीलिए इनको हुट का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। यही कारण है कि इनकी क्षमता इतनी है कि यह विश्वविद्यालय के लड़कों के सामने एकदम मुक्त आराम से खड़े होकर भाषण दे रहे हैं और हुट किया जा रहा है और इनको कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। इनके लिए रिफ्रेशिंग लग रहा है ये। आत्मविश्वास कई तरह का होता है, धन का, बल का, ज्ञान का, मगर मूर्खता का आत्मविश्वास सर्वोपरि होता है।
अब आप मंच पर कंकड़ फेंकने लगे हैं। मैं इस कार्यक्रम की तुलना जब पश्चिम के ऐसे ही कार्यक्रम से करता हूं तो मेरा मन भर उठता है। पश्चिम में ऐसे मौके पर अंडे फेंके जाते हैं, पर हाय, भारत माता के इन लोगों को कंकड़ फेंकना पड़ता है। वे अंडे नहीं खरीद सकते। देश की आर्थिक दुर्दशा का इससे बड़ा सबूत और क्या होगा कि हमारे होनहार नौजवान वक्त पर फेंकने के लिए अंडे नहीं खरीद सकते। ये आप व्यंग्य देखेंगे, लेखक की क्षमता आपको इससे पता चलेगी। कह रहे हैं कि मंत्री जी की भाषा में कि आत्मविश्वास कई प्रकार का होता है, धन का, बल का, शक्ति का, ऐश्वर्य का, लेकिन मूर्खता का जो आत्मविश्वास होता है वो सबसे बड़ा होता है। फिर कहते हैं कि देखिए आप कंकड़ आपने फेंकना शुरू कर दिया, और इसकी तुलना वो करते हैं पश्चिम से, यानी कि फॉरेन कंट्रीज से, विदेशों से, कि देखिए आप यहाँ कंकड़ फेंक रहे हैं जबकि पश्चिम के देशों में ऐसे अवसरों पर अंडे फेंके जाते हैं। और फिर देश की दुर्दशा की बात करते हैं कि बताइए इससे दुर्दशा ज़्यादा और क्या होगी कि हमारे भारत के देश के नौजवानों के पास हूटिंग करने के समय फेंकने के लिए अंडे तक नसीब नहीं है। इससे ज़्यादा दुर्दशा देश की और क्या हो सकती है। पर मैं मैं आपसे कहता हूँ पर मैं आपसे कहता हूँ कि आप निराश मत होइए, हम पर भरोसा रखिए, हम देश का विकास कर रहे हैं। आप जल्द ही अंडे फेंक सकेंगे। मैं प्रतिज्ञा करता हूँ कि अपने जीवन काल में आपसे नहीं तो आपके लड़कों से अपने ऊपर अंडे जरूर फेंकवाऊंगा। इसके लिए चाहे मुझे सौ साल भी मंत्री क्यों ना रहना पड़े। युवा मित्रों, आपने ताली बजाने का एक स्थल खो दिया। खैर, आगे ध्यान रखिएगा। मैं देख रहा हूं कि आप में से कुछ लड़कियों के पीछे खड़े होकर बकरे की बोली बोल रहे हैं। मैं जानता हूं अच्छी लड़कियां जानवर की बोली बोलने वाले युवक से ही प्रेम करती हैं। मेरा लड़का एक लड़की के पीछे कुत्ते की बोली बोला करता था। वह इतनी मुग्ध हुई कि उससे प्रेम करने लगी। अब दोनों की शादी भी हो गई है। घर में मेरा लड़का भौं भौं करता है तो बहू म्याऊं करती है। इससे परिवार का वातावरण सुखद रहता है। युवकों, देश को आपसे बड़ी आशाएं हैं। देश का भविष्य आपको ही बनाना है। आप पूछेंगे वर्तमान का क्या होगा? वर्तमान की चिंता आप न करें। वर्तमान को तो हम बिगाड़ रहे हैं। यह आपके प्रति हमारा दायित्व है। यदि हम आज न बिगाड़ेंगे तो कल आपके लिए कुछ काम ही नहीं रह जाएगा। तब आप निठल्ले हो जाएंगे और यह देश पतन के गर्त में गिर जाएगा। विद्यार्थियों, आप देख रहे हैं कि भाषण के दौरान में मंत्री जी कहते हैं कि मैं देख रहा हूँ कि लड़कियों के पीछे छिपकर कुछ लोग बकरी की आवाज़ निकाल रहे हैं। इसमें लेकिन इसमें बुरा मानने की बात नहीं है, क्योंकि लड़कियां ऐसे ही लड़कों को पसंद करती हैं जो जानवरों की आवाज़ निकालता हो। जैसे ये अपने पुत्र की बात करते हैं कि मेरा लड़का है, एक लड़की के पीछे कुत्ते की आवाज़ बोलता था और वह इतनी मुग्ध हुई कि दोनों की शादी हो गई। तो ये इस प्रकार की बातें चल रही हैं। उसके बाद तो यह बता रहे हैं कि अब दोनों की शादी हो गई है, घर में लड़का भौं भौं करता है और बहू म्याऊं करती है, इससे वातावरण सुखद रहता है। फिर यह बताते हैं कि देखिए मेरे देश के युवक, देश को आपसे बड़ी आशा है। तो आशा कैसे है, वो उसका उपाय बताते हैं कि आपको भविष्य सुधारना है। फिर पूछते हैं तो भविष्य ठीक है, आपको सुधारना है, तो आप सोच रहे हो कि वर्तमान का क्या होगा। तो वर्तमान के बारे में मंत्री जी कहते हैं कि वर्तमान की आप चिंता मत कीजिए, वर्तमान को तो जितना बिगाड़ना बिगाड़ना था वो हम बिगाड़ ही रहे हैं और बिगाड़ रहे हैं। फिर प्रश्न करते हैं कि आखिर हम बिगाड़ क्यों रहे हैं, तो इसका जवाब मंत्री जी इस प्रकार देते हैं कि बिगाड़ इसलिए रहे हैं कि यदि हम बिगाड़ेंगे ही नहीं तो फिर भविष्य में आप सुधारेंगे किसको, आप बनाएंगे क्या। तो ऐसी स्थिति में आपके लिए काम मिले, आप निठल्ले न हो जाएं, बैठ न जाएं, इसके लिए वर्तमान को बिगाड़ना भी एक महत्वपूर्ण कार्य है, जो महत्वपूर्ण कार्य मंत्री जी कर रहे हैं। तो आ आने वाले नौजवानों को भविष्य की चिंता करने की बात करते हैं और भविष्य सुधरेगा तब सुधरेगा जबकि उनको काम मिलेगा, और काम कब मिलेगा, जबकि अभी काम को बिगाड़ा जाएगा। यही कारण है कि मंत्री जी वर्तमान को बिगाड़ रहे हैं। आप युवक हैं, क्रांतिकारी हैं, मैं आपके क्रांतिकारी आंदोलनों को बड़े ध्यान से देख रहा हूं। जब आप बस कंडक्टर और सिनेमा गेटकीपर के विरुद्ध क्रांतिकारी आंदोलन करते हैं, मुझे बड़ी खुशी होती है। तब तक जब तक आप बस कंडक्टर और सिनेमा गेटकीपर के विरुद्ध क्रांतिकारी आंदोलन करते रहेंगे, हम सुरक्षित रहेंगे। मैं आपसे अपील करता हूं कि इन्हीं के खिलाफ आंदोलन करते रहें। जिस दिन आप बुनियादी परिवर्तन के लिए आंदोलन करेंगे, हम उसी दिन उखड़ जाएंगे। इसीलिए आप सच्चे क्रांतिकारी बने। सच्चा क्रांतिकारी कंडक्टर, गेटकीपर, चपरासी वगैरह से ही संघर्ष करता है। विद्यार्थियों, इसमें कहा यह जा रहा है मंत्री जी कह रहे हैं अपने युवकों से कि हे युवक, आप जब जब गेटकीपर से, कंडक्टर से, सिनेमा घरों में आप जब हल्ला हंगामा करते हैं, झगड़ते हैं वहाँ के गार्ड से, तो मुझे बड़ा अच्छा लगता है, क्योंकि ये सारे काम करके आप मुख्य काम जो है, विकास का काम है, इन टॉपिक्स पे आप झगड़ा करना बंद कर देते हैं। तो अगर आप मुख्य विषय वस्तु पर झगड़ा करना शुरू कर देंगे तो ये समाज के लिए अच्छा नहीं है, यानी मंत्री जी के लिए अच्छा नहीं है। तो इसलिए मंत्री जी सलाह देते हैं कि आप इसी प्रकार गेटकीपर से, सिनेमा घरों में जो गेटमैन हैं उन सभी से झगड़ा करते रहें, चपरासियों से झगड़ा करते रहें, ताकि आपका मुख्य काम चलता रहे और मंत्री जी का काम भी चलता रहे। अब मैं आपको एक संदेश देता हूँ। हर आदमी को जीवन के सत्य को पकड़ लेना चाहिए और उसके लिए हर कर्तव्य करना चाहिए। जैसे मैंने समझ लिया कि मेरे जीवन का सत्य मंत्री बनना है, इस सत्य को मैंने कभी नहीं छोड़ा। इस सत्य के लिए मैंने ईमान, धर्म सबका परित्याग किया। सत्य के लिए बड़े से बड़ा त्याग करना पड़ता है, मैंने किया, और आप जानते हैं कि सत्य मुझसे कभी नहीं छूटा। अब मंत्री जी सत्य की बात बोल रहे हैं कि सत्य का साथ कभी नहीं छोड़ना चाहिए। अपनी चर्चा कर रहे हैं कि मैंने सत्य का साथ हमेशा दिया है, उसका दामन पकड़े रखा है, क्योंकि सत्य का साथ कभी नहीं छूटना चाहिए। लेकिन ये सत्य जो है किस प्रकार का है, ये हम पाठ के बीच आगे समझेंगे। यह तो सही है कि सत्य का साथ नहीं छोड़ना चाहिए, लेकिन मंत्री जी किस सत्य की बात कर रहे हैं यह हम आगे पढ़ के समझेंगे। मैंने किया और आप जानते हैं कि सत्य मुझसे कभी नहीं छूटा। किसी भी पार्टी का मंत्रिमंडल हो, मैं जरूर मंत्री रहा। जिसका मंत्रिमंडल बना मैं उसी का हो गया। सत्य को इसी तरह दांतों से पकड़ा जाता है। आप मेरे आदर्श पर चलें। विश्वविद्यालय के जीवन में आप यदि तय कर लें कि आपका सत्य डिग्री लेना है, तो इसके लिए पेपर आउट व नकल से लेकर अध्यापक से मारपीट तक करें। सत्य से बड़ा कुछ नहीं है। ये मंत्री जी कहते हैं कि सत्य, जहाँ तक सत्य की बात उन्होंने की वहाँ तक ठीक। उसके बाद कहा कि सत्य का मैंने हाथ साथ कैसे दिया है। देखिए, मेरा निर्णय था कि मैं मंत्री बनूं और बना रहूं, तो मैं बना हूं। चाहे कोई दल हो, कोई पार्टी हो, मंत्रिमंडल किसी का बने, मैं मंत्री बना हूं। तो इन्होंने ये दिखाया है कि मंत्रिमंडल किसी का भी हो, लेकिन मंत्री इनका बनना धर्म है। इसी सत्य के साथ ये चल रहे हैं। उसी प्रकार विश्वविद्यालय के छात्रों को कह रहे हैं कि आपको सत्य इस प्रकार पकड़ के चलना है कि आपको परीक्षा पास करने के लिए किसी भी प्रकार की जुगत करनी हो आप करें, क्योंकि सत्य यही है। जैसे आपको अध्यापक से मारपीट करनी हो, आपको हल्ला करना हो, हंगामा करना हो, आंदोलन करना हो, परीक्षा में नकल करना हो, इन सभी चीज़ों के लिए आप जीतोड़ मेहनत करें और सत्य के साथ अडिग रहें। मेरा दूसरा संदेश यह है कि आप लोग राजनीति में भाग न लें। अगर आप राजनीति में भाग लेंगे तो हमें राजनीति छोड़नी पड़ेगी। आप लोग चरित्रवान बने। अगर आप चरित्रवान न बनेंगे तो हमें बनना पड़ेगा, और अब हमारी चरित्रवान बनने की उम्र नहीं है। आप त्यागी बने, आप ईमानदार बने। आपके ईमानदार बन जाने से हम ईमानदार बनने से बच जाएंगे। तो मंत्री जी का पहला संदेश था कि सत्य का साथ न छोड़ें। किस प्रकार से सत्य का साथ देना है वो आप समझ गए। दूसरा जो इनका संदेश है वो ये है कि आप राजनीति में भाग न लें। राजनीति में भाग क्यों नहीं लें? क्योंकि राजनीति में यदि आप भाग लेंगे तो मंत्री जी को राजनीति छोड़नी पड़ेगी, और राजनीति में भागने के लिए, लेने के लिए चरित्र से समझौता करना पड़ता है। तो आप चरित्रवान बनिए, क्योंकि जब आप राजनीति में आएंगे तो अपने चरित्र को बिगाड़ना होगा। तो आप चरित्रवान बने, इसीलिए राजनीति में आप प्रवेश नहीं करें, क्योंकि राजनीति में चरित्र के जो गलत होते हैं उनको प्रश्रय मिलता है, और इसीलिए यह राजनीति में बचे हुए हैं। तो इसीलिए यह कहते हैं कि नहीं, आप ईमानदार बने, आप राजनीति में नहीं आए, राजनीति में आपकी जगह बिल्कुल भी नहीं है, वह हम लोगों के लिए रहने दें। आप त्यागी बने, आप ईमानदार बने, आपके ईमानदार बन जाने से हम ईमानदार बनने से बच जाएंगे, वरना हमें इस ढलती उम्र में ईमानदार बनना पड़ेगा। इसमें कितना क्लेश होता है इसे आप कच्ची उम्र के लड़के नहीं समझ सकते। मेरी इच्छा है कि आप देश के सच्चे सपूत बने। अगर आप नहीं बनेंगे तो हमें बनना पड़ेगा, और हमारे सच्चे सपूत बनने की उम्र नहीं रही। तरुण मित्रों, देश को आपका ही भरोसा है। आप पर देश भरोसा नहीं करेगा तो फिर हम पर ही भरोसा करना होगा, और यह देश के लिए अच्छा नहीं होगा।
ये बड़ी अच्छी बात कह रहे हैं फिर व्यंग्यात्मक शैली में। मंत्री जी कह रहे हैं कि आप ईमानदार बनिए, क्योंकि अगर आप ईमानदार नहीं बनेंगे तो फिर हमको बनना पड़ेगा, और इस ढलती उम्र में अगर हम ईमानदार बनेंगे तो ये हमारे लिए अच्छा नहीं होगा। इसीलिए आप देश के सच्चे सपूत हैं, सच्चे नागरिक हैं, इसीलिए आप ईमानदार रहिए। हम अगर बेईमान हैं तो हमें बेईमान रहने दीजिए। प्रच्छन्न रूप से यही कहा जा रहा है। हर लाइन में, हर पंक्ति में आप देखेंगे कि व्यंग्य इस तरह से है कि राजनीति राजनीति में किस प्रकार की गलतियां बैठी हुई हैं और उसको व्यंग्यात्मक शैली में कैसे इन्होंने दर्शाने का प्रयास किया है। आइए इसके अंत तक पर पहुंचते हैं। तरुण मित्रों, आपको यह विदित ही है कि समारोह में मुझे भी आपके साथ कानून की डॉक्टरेट बिना किसी इम्तिहान के पास किए ससम्मान मिल रही है। यह बड़ी स्वस्थ परंपरा है कि जो परीक्षा पास न कर सके उसे सम्मानपूर्वक डिग्री मिल जाए। आज मैं भी आपकी तरह छात्र हो गया हूँ। मेरे मन में छात्र जीवन की सुखद स्मृतियाँ जाग उठी हैं। किसी कवि ने कहा है कि आहा छात्र जीवन भी क्या है, क्यों न इसे सबका मन चाहा चाहे। एक कवि की चर्चा कर रहे हैं कि किसी कवि ने ठीक ही कहा है कि आहा छात्र जीवन भी क्या है, क्यों न इसे सबका मन चाहे। डॉक्टर बनने की इच्छा मेरी बचपन से ही थी, पर अकल ने साथ नहीं दिया। यह इच्छा आज पूरी हो रही है। मैं जानता हूं कि यदि मैं मंत्री न होता तो कानूनी डॉक्टर क्या, कंपाउंडर भी मुझे कोई न बनाता। ओम शांति शांति शांति। और यह कहकर यह पाठ पूरी तरह से समाप्त होता है। तो अंतिम पंक्ति में वह कहते हैं कि बिना पढ़े मुझे डॉक्टरेट की डिग्री मिल रही है। ये व्यवस्था बड़ी अच्छी है विश्वविद्यालयों की कि जो पढ़कर डॉक्टरी नहीं कर सके वो उसे कम से कम बैठे बिठाए डॉक्टरी की डिग्री मिल जाए। फिर एक कवि की बात इन्होंने की है जो आप लोगों के लिए है, आप विद्यार्थियों के लिए है, कि क्यों न उसे मन चाहे, यानी विद्यार्थी बनना मन क्यों नहीं चाहे। ऐसी विद्यार्थी जीवन ऐसा जीवन है जो हर व्यक्ति उस दौर से गुजरने के बाद उसको याद करता है और चाहता है कि फिर विद्यार्थी जीवन में वह लौट आए। एक ऐसे जीवन को आप जी रहे हैं, क्योंकि यही वह समय होता है जब आप अपने लिए एक बढ़िया पथ बनाते हैं और उस पर चलते हैं। पूरे जीवन जब आपको चलना होता है, एक विद्यार्थी जीवन में आप तय कर लेते हैं कि आपको क्या करना है, आपको क्या बनना है, आपको कैसे अपने जीवन को आगे बढ़ाना है। तो वह एक ऐसा मार्ग है जिस पर कई मित्र आपके मिलते हैं, आपके कई साथी मिलते हैं और वह सुखद स्मृतियाँ जो आप विद्यालय जीवन में बिताते हैं वह आपके लिए पूरे जीवन आपके साथ रहती हैं। यही कारण है कि कवि ने कहा है कि विद्यार्थी जीवन ऐसा है जो हर व्यक्ति जीना चाहता है। जो निकल गया है, जो गुजर गया है, वो दौर वो जानते हैं कि वापस नहीं आता है, लेकिन फिर भी यदि मन में अगर कोई कसक रह जाती है तो वो यह रहती है कि पुनः मुझे विद्यार्थी होने का एक मौका मिले। तो आज हमने इस कक्षा ग्यारह की अध्याय नौ के एक दीक्षांत भाषण शीर्षक को पढ़ा। कहानी को, कहानी नहीं, यह एक रिपोर्ताज भाषण आप कह सकते हैं, एक भाषण है जो हरिशंकर परसाई द्वारा लिखी गई है। तो व्यंग्यात्मक शैली में थी। मुझे उम्मीद है कि आपको यह बहुत अच्छा लगा होगा और आगे फिर इसको आप पढ़ें, घर में पढ़ें, इसका अभ्यास करें। फिर इसके प्रश्न अभ्यास के साथ हम आपके समक्ष पुनः प्रस्तुत होंगे। तब तक के लिए आप अपनी पढ़ाई को जारी रखें और स्वस्थ रहें। नमस्कार।